आज बनाएँगे हम बेसन का बहुत ही स्वादिष्ट और आसान तरीके से सब्जी। तो चलिए फिर स्वादिष्ट besan ki sabji की रेसिपी हम शुरू करते हैं। तो सब्जी की रेसिपी शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए। और फिर हम एक बड़ा प्लेट लेंगे, उसमें हम एक कटोरी बेसन लेंगे और छोटे चम्मच से आधा चम्मच जीरा डाल देंगे बेसन में और एक चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, छोटे चम्मच से आधा चम्मच हींग डाल देंगे और फिर हम इसमें डाल देंगे छोटे चम्मच से आधा चम्मच नमक और एक चम्मच सरसों का तेल डालेंगे और इसे हम अच्छी तरीके से बेसन और मसाले को अच्छे से मसलते हुए मिक्स करेंगे। तो हम इसे हथेलियों से स्क्रब करते हुए इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो हम अच्छी तरीके से मसाला और बेसन को मिक्स कर लिए हैं, ये देखिए इस तरीके से। तो अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हम आटे का, बेसन के आटे का डो तैयार करेंगे। तो हम इस तरीके थोड़ा-थोड़ा बेसन में पानी डालते हुए एक सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। तो हम इसमें अच्छी तरीके से मसलते हुए आटे की तरह गूंथ लेंगे। तो ध्यान रहे हमें इसमें पानी की आवश्यकता ज़्यादा नहीं है, तो हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ही डालकर एक सॉफ्ट डो बेसन का आटे का तैयार कर लेंगे। तो ये लीजिए हमारा बेसन के आटे का डो तैयार है। तो हम इसे 15 से 20 मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। तो हम इसे ढककर 15 मिनट के लिए रख देते हैं और फिर हम 15 मिनट बाद बेसन का आटे का थोड़ा सा लेंगे और हथेलियों में हम सरसों का तेल लगा लेंगे ताकि हमारे हाथों में बेसन का आटा चिपके ना। और फिर हम बेसन के छोटे-छोटे गोली जैसे बना लेंगे। जिस तरीके से छोले वाले चने होते हैं उसी साइज में हम इसे छोटे-छोटे बनाकर तैयार करेंगे। तो हाथों में तेल ज़रूर लगा लें ताकि बेसन का आटा हमारे हथेलियों में चिपके ना और आसानी से इसके गोली बनकर तैयार हो जाए। तो हम इसे मटर या चने के साइज में छोटे-छोटे बेसन के गोली बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये लीजिए हमारा बेसन के दाने तैयार हैं। तो अब हम मसाला तैयार कर लेते हैं। तो हम सबसे पहले मिक्सर जार में अदरक, लहसुन, हरी मिर्च डालेंगे और पाँच से सात कली हमने लहसुन लिए हैं, एक इंच अदरक, तीन हरी मिर्च और एक प्याज लिए हैं और इसे हम पीस कर पेस्ट तैयार कर लिए हैं। और तेल को हमने अच्छी तरीके से गर्म कर लिए थे तो बेसन के दाने डाल देंगे गर्म तेल में और इसे हम मीडियम टू स्लो फ्लेम में करीब दो से तीन मिनट तक फ्राई करेंगे। तो ध्यान रहे हमें इसे स्लो या मीडियम फ्लेम में मिक्स करते हुए दो से तीन मिनट तक ही भूनना है। तो हम इसे हल्का सुनहरा यानी हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक ही फ्राई करेंगे और इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। और ध्यान रहे कि हमें इसे ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, वरना हमारा बेसन का दाना बहुत हार्ड बन जाएगा और ये फिर सब्जी में पकेगा नहीं। तो हम इसे हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक भून लिए हैं और अब हम कुछ साबुत गरम मसाला डाले हैं, जैसे कि बड़ी इलायची, छोटी इलायची, तेज़पत्ता, दालचीनी डालकर फिर हम अदरक लहसुन प्याज का पेस्ट डाल दिए हैं तेल में और फिर हम इसे मिक्स करते हुए पकाएंगे। तो हम इसे पाँच से छः मिनट तक प्याज अदरक लहसुन को पका लेंगे। तो मिक्स करते हुए मीडियम टू स्लो फ्लेम में अदरक लहसुन को हम पकाएंगे। तो ये लीजिए, हम इसे अच्छी तरीके से पका लेंगे और प्याज अदरक लहसुन हमारा जितना बढ़िया से पका रहेगा उतना टेस्टी हमारा सब्जी बनकर तैयार होगा। तो हम इसे अच्छी तरीके से पका लेंगे। तो हमारा करीब करीब प्याज अदरक लहसुन भुनकर तैयार है। तो हम इसे अच्छे से भून लिए हैं। तो अब हम इसमें डाल देंगे टमाटर का पेस्ट। तो प्याज हमारा अच्छी तरीके से भुनने के बाद ही हम इसमें टमाटर का पेस्ट लास्ट में डालेंगे। तो हम इसमें दो टमाटर का पेस्ट डाल रहे हैं और टमाटर का पेस्ट डालकर हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। और फिर हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच गरम मसाला पाउडर और एक चम्मच सब्जी मसाला पाउडर डाल देंगे और एक, एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे और आधा चम्मच नमक डाल देंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। और फिर हम इसे मिक्स कर देंगे और मसाले को हम अच्छी तरीके से भून लेंगे। तो मीडियम टू स्लो फ्लेम में कंटिन्यू मिक्स करते हुए मसाले को हम अच्छे से भूनेंगे। तो मसाले को हम तब तक भूनेंगे जब तक हमारे मसालों से तेल अलग ना होने लगे। तो हम इसे करीब तीन से चार मिनट तक कंटिन्यू मिक्स करते हुए अच्छे से भून लेंगे।
और ये देखिए, मसालों से हमारे तेल दिखने लगा है, यानी हमारा मसाला अच्छे से भुन चुका है। तो अब हम इसमें डालेंगे फ्राई किया हो बेसन का दाना और इसे हम मिक्स कर देंगे और इसे हम करीब दो से तीन मिनट तक मिक्स करते हुए पका लेंगे मसाला और बेसन के दाने। और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे दो कप पानी। तो पानी आप अपने ग्रेवी के अनुसार इसमें ऐड कर सकते हैं। तो हमने इसमें दो कप पानी डालकर करीब चार से पाँच मिनट तक पका लेंगे। तो हम इसे ढककर पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे मीडियम फ्लेम में। और ये लीजिए, हमारी सब्जी पककर तैयार है। तो हम इसे मिक्स कर देंगे। बहुत ही टेस्टी besan ki sabji हमारी बनकर तैयार है। besan ki sabji बनाना बहुत ही आसान और स्वादिष्ट बनकर तैयार होता है। तो हम धनिया की पत्ती डालकर एक कटोरी में निकाल लेंगे। इसे रोटी या चावल के साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है। रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।